नमस्कार दोस्तों, मैं राजन शर्मा आपका स्वागत करता हूं आज की एक और वीडियो में। और आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, एक भाई का हमारे पास कमेंट आया था कि उसने एक फ़ोन ऑर्डर किया था और जब delivery boy उसके लोकेशन पे उसको deliver करने के लिए आया तो उसने उसे पचास रुपये एक्स्ट्रा चार्जेस मांगा कि उसके घर पे वो deliver करके जाएगा, उसके घर तक उस सामान को पहुंचाएगा। तो भाई कमेंट में ये पूछ रहा है कि उसको देना सही था या नहीं था, उसको देने चाहिए थे या नहीं देने चाहिए थे। तो दोस्तों ये वीडियो जो है कस्टमर की अवेयरनेस के लिए है कि आप थोड़ा सा जागरूक हो जाए। इसके लिए कस्टमर को कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज पे नहीं करना होता, वो आपका उसी में इंक्लूड होता है। जब आप कोई ऑर्डर लगाते हो तो उसी में आपको ऐड कर दिया जाता है। और जो delivery boy है वो आपसे मांग रहे हैं पेट्रोल का बहाना लगा कर, पेट्रोल इतना बढ़ गया मैं आपके घर पे दे के जाऊंगा, इसके लिए वो पचास रुपये सौ रुपये जितने भी आपको एक्स्ट्रा मांग रहे हैं आपसे, वो आपको देने नहीं बनते हैं। क्योंकि कंपनी जब भी उनको हायर करती है उसको पेट्रोल का अलग से खर्चा दे दिया जाता है और सैलरी भी उनको मिलती है। तो ऐसे में आपने उनको एक रुपया भी पे नहीं करना है। और आपकी डोर पे डिलीवरी होती है वो कस्टमर की सेटिस्फेक्शन से होता है कि जैसे delivery boy कोरियर आपको देने के लिए आ गया है और आपका गांव में है और गांव में एक जगह पे आके कि आपको लोकेशन का नहीं पता है कि आप यहाँ से लेके जा सकते हो नहीं जा सकते हो, वो आपसे पूछ सकता है। अगर आप सेटिस्फाई है आप वहाँ से लेकर आने में तो ही आप लेके आ सकते हैं। और थोड़ा सा समझना चाहिए क्योंकि वो भी परेशान होते हैं, सभी जगह फिरना होता है, तो आप भी जाके लेके आ सकते हैं। और आपसे वो ज़बरदस्ती नहीं कर सकता कि आप यहीं से लेके जाओ। अगर आप कहीं बाहर गए हैं तो आपको उनको बोलना है कि आप घर पे पहुंचाओ, और अगर आप थोड़ा फ्री हैं तो आप वहां से जाकर लेके आ सकते हैं जहां से वो delivery boy बोल रहा है। थोड़ा सा थोड़ा सा समझने में है कि delivery boy भी परेशान होता है, सभी जगह को उसको घूमकर उसको कोरियर है जो deliver करने होते हैं। और कुछ ना कुछ थोड़ा हेल्प मैं भी कर दूँ, मैं खुद से जाकर ले आऊँ जहाँ पे वो खड़ा है, क्योंकि उसको आपके गांव के बारे में नहीं पता, आपको पता है कि वो कहाँ पे खड़ा है, आप जाके लेके आ सकते हो। बस यही एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन वीडियो थी आपको देने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।